jyotish के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करें AstroEdify चैनल को और नोटिफिकेशन के लिए दबाएं इस बेल आइकन को।
नमस्कार, आप सभी दर्शकों का AstroEdify पर हार्दिक स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे कि जब राहु कर्क राशि में और केतु मकर राशि में जब किसी भी व्यक्ति की कुंडली में स्थित होते हैं तो उनके कैसे परिणाम होते हैं। तो आइए अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप मुझसे कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो ऊपर दिए हुए वेबसाइट पर जा सकते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो आज हम जान रहे हैं कि राहु जब कर्क राशि में स्थित हो और केतु मकर में हो तो उनके कैसे परिणाम दिखाई पड़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले कुछ बातों को जो है जान लेना बेहतर है, ताकि जब हम आगे परिणामों की चर्चा करेंगे तो आप उनको बेहतर तरीके से समझ पाएँ। सबसे पहली बात तो यह है कि यदि आप ये नहीं जानते हैं कि राहु केतु क्या होते हैं, उनका क्या स्वरूप होता है, किन किन चीज़ों को नियंत्रित करते हैं, उनका क्या जो है प्रभाव होता है हमारे जीवन के ऊपर, कौन-कौन से क्षेत्रों के वो कारक बनते हैं, तो आप इसके लिए मैंने वीडियो बनाया है, आप उसको जो है देख सकते हैं। उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में भी दिया है और कार्ड सेक्शन में भी उसको ऊपर दिखाया है। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं राहु केतु की। तो इस वीडियो में जो है सबसे पहले जिस तरीके से आगे हम बढ़ेंगे उसको हम आपको बता देते हैं। राहु केतु के चार सिनारियों को हम देखेंगे। पहला कि जब राहु केतु से ताकतवर है तब कैसे परिणाम है, और दूसरा जब केतु राहु से ताकतवर है तब कैसे परिणाम है, और दोनों के भीतर दो सब केस बनेंगे। यानी पहले वाले में जब राहु केतु से ज़्यादा ताकतवर है तब यदि राहु अच्छे परिणाम दे रहा है तो कैसे देगा, और खराब परिणाम दे रहा है तो क्या होगा। ऐसे ही दूसरे केस में यदि केतु राहु से ज़्यादा ताकतवर है तो उसमें दो सब केस बनेंगे। पहला कि केतु अगर शुभ है तो क्या परिणाम, अशुभ है तो क्या परिणाम। तो इस बात को ध्यान रखें कि कुंडली में राहु केतु हमेशा आमने सामने होते हैं, पर यह देखना ज़रूरी होता है कि कौन सा ग्रह दोनों में ज़्यादा शक्तिशाली है, और जो ग्रह ज़्यादा शक्तिशाली होगा दूसरा ग्रह उसके अधीन रह करके अपने परिणाम देता है। तो यदि राहु ज़्यादा ताकतवर है तो केतु राहु के अधीन रहकर परिणाम देगा, और अगर केतु ज़्यादा ताकतवर है तो राहु केतु के अधीन रहकर परिणाम देगा। और जब हम अभी परिणामों की चर्चा करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा जो है डिसिमिलैरिटी या एक वाइड वेरिएशन नज़र आएगा, बहुत भारी विविधता नज़र आएगी। जब चारों केसेस की हम बात करेंगे तो main two cases, Rahu stronger than Ketu, then Ketu stronger than Rahu, और उसमें दो दो सब केस। तो पहला केस से शुरू करेंगे। और एक बात और मैं बताना चाहता हूं कि राहु और केतु जो हैं उनकी जो उनका जो विश्लेषण है, एनालिसिस है, वो थोड़ा कठिन होता है। इसको आसानी से किसी भी कंक्लूजन पे जंप मत किया करिए, ये मेरा आपसे आग्रह है, क्योंकि राहु और केतु की अपनी कोई पहचान नहीं होती है। ये दूसरे ग्रहों पर, राशियों पर, भावों पर निर्भर करते हैं और नक्षत्रों पर निर्भर करते हैं अपने परिणाम देने के लिए। इनकी अपना कोई स्वरूप नहीं है, और जिस ग्रह, राशि, नक्षत्र या भाव पर वह निर्भर करेंगे उसका सारा सारा जो है प्रभाव उनके भीतर आएगा, उस तरीके से परिणाम मिलाई दिखाई पड़ते हैं। और तीसरा पॉइंट ये भी है कि जो जिन ग्रहों के साथ ये योग बनाते हैं, जिन ग्रहों के के साथ इनका जो है संबंध बनता है, चाहे दृष्टि के द्वारा बने, तो उसका भी बहुत भारी प्रभाव पड़ता है इनके परिणामों में। तो हमेशा इस बात को ज़रूर देखें किसी भी निष्कर्ष पर आने से पहले कि राहु और केतु की स्थिति कुंडली में किस प्रकार की है, किस प्रकार के राशि, भाव, नक्षत्र और ग्रहों के साथ उनका संबंध बनता है, उसके बाद ही किसी निष्कर्ष पर आप आइए। पर आज हम जितने भी परिणामों की बात करेंगे वो सारे जनरलाइज्ड डिस्क्रिप्शन है, all kind of possibilities which can happen when Rahu and Ketu are in Cancer and Capricorn. हर प्रकार की संभावनाओं के बारे में आज चर्चा की जाएगी, अच्छी और बुरी दोनों। तो जिस भी चीज़ों के बारे में आज हम जानेंगे, आपसे मेरा यही आग्रह है कि इसको ज्ञान के स्रोत की तरह लीजिए, बाकी कुंडली को गहराई से पढ़ने के बाद ही किसी निष्कर्ष पर आइए। तो अब यहाँ पे शुरू करते हैं पहली स्थिति से कि अगर राहु केतु से अधिक ताकतवर है कुंडली में और ये कर्क राशि और मकर में बैठे हैं आपके में, तो इनके परिणाम क्या होंगे। और इसमें अब पहला सब केस कि यदि चंद्रमा और लग्न के स्वामी अच्छी कंडीशन में हैं, अच्छी परिस्थिति में बैठे हैं, कुंडली में मजबूत हैं और राहु को उनसे सहयोग प्राप्त होता है, तो यहाँ पे किस प्रकार के अच्छे परिणाम राहु दे सकेगा, ये पहली चर्चा होती है। तो अब यहाँ पे first case and in that first sub case Rahu stronger than Ketu and moon lagna lord are well placed and positive aspects of Rahu, उनकी चर्चा करते हैं। तो पहली बात यहाँ पे आती है कि यदि चंद्र और लग्न के स्वामी अच्छी स्थिति में है और राहु कर्क राशि में स्थित है और राहु को इनसे सहयोग प्राप्त है, तो रा, राहु यहाँ पे नकारात्मक नहीं बल्कि अच्छे परिणाम देगा। हालांकि चंद्र की राशि कर्क राहु के लिए एक शुभ राशि नहीं मानी जाती, क्योंकि चंद्रमा और राहु एक दूसरे के शत्रु हैं और इस स्थिति में चंद्रमा पर ही राहु पूरी तरीके से निर्भर करता है परिणाम देने के लिए। अगर चंद्रमा थोड़ा सा भी कमज़ोर पड़ा या किसी भी तरीके के उसने नकारात्मक योग बनाए तो राहु भी यहाँ पर अब नकारात्मक परिणाम भरेगा ज़रूर जीवन में। तो इसलिए इस स्थिति में बहुत ही गौर से जो है आकलन करें, क्योंकि ये राहु के लिए काफ़ी संवेदनशील राशि मानी जाती है, जहाँ पर बहुत ही थोड़े से जो है परिवर्तनों में, वेरिएशंस में भारी भारी जो है विविधताएं दिखाई पड़ती हैं, डाइवर्स रिजल्ट्स दिखाई पड़ते हैं। तो बहुत गौर से ध्यानपूर्वक इसको आकलित करेंगे इस स्थिति को। पर यदि चंद्र अच्छी स्थिति में है और राहु को सहयोग देता है तो यह व्यक्ति के भी व्यक्ति को एक भावनात्मक और संवेदनशील और करुण व्यक्तित्व प्रदान करता है। हालांकि राहु जो है भावनाओं का ग्रह नहीं माना जाता, छल और कपट का ग्रह माना गया है, भावनाओं से खिलवाड़ का ग्रह माना गया है, झूठ और द्वेष का ग्रह माना गया है। परंतु यदि चंद्रमा अच्छा है, लग्न के स्वामी मजबूत हैं और राहु इस राशि में है, तो व्यक्ति को भावना विहीन नहीं बल्कि भावना भावनात्मक बनाएगा, संवेदनशील बनाएगा और करुण स्वभाव प्रदान करता है। दूसरों के प्रति व्यक्ति करुणा रखते हैं, स्नेह रखते हैं, धैर्य और शांत स्वभाव प्रदान करता है। हालांकि उसमें थोड़ी सी विचित्रता ज़रूर होती है, एक्सेंट्रिसिटी जिसे कहें स्वभाव में या इमोशंस में, परंतु यहाँ पर क्योंकि जो स्वार्थ की भावना है वो बहुत कम होती है, यानी निस्वार्थता भी दे सकता है। अगर बहुत अच्छे गुण कुंडली में योग अच्छे बन रहे हैं, बृहस्पति वगैरह ताकतवर हो गए हैं, तो ये व्यक्ति को सेल्फलेस भी बनाता है, क्योंकि राहु स्वार्थ का ग्रह है। परंतु चंद्रमा यदि ताकतवर है और बृहस्पति मजबूत है, लग्न के स्वामी ठीक हैं, तो ये व्यक्ति के भीतर निस्वार्थ भावना भी प्रकट करेगा। यही नहीं है कि राहु जो है हमेशा आपको स्वार्थी मनस्थिति प्रदान करे, परंतु यदि अच्छा है तो ये निस्वार्थ व्यक्तित्व भी प्रदान करता है। इसके अलावा व्यक्ति दूसरों की भावनाओं को अप, अपनी भावनाओं को जो है अभिव्यक्त भी करना जानते हैं और दूसरों की भावनाओं को आ, समझना जानते हैं। तो ऐसे केस में क्योंकि राहु क्या है, बुद्धि, यानी राहु जो है वो भांप लेता है चीज़ों को पहले ही, तो यहाँ पर व्यक्ति के भीतर जो है एक अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करता है इमोशंस के प्रति, यानी आप इमोशनली अंडरस्टैंडिंग बन सकते हैं, दूसरे की भाव भंगिमा समझ कर कर के ही, बिना उनके अभि, किसी अभिव्यक्ति के ही आप उनके मन में उन क्या चल रहा है, वह क्या सोच रहे हैं, कैसा महसूस कर रहे हैं, उसको जानने की जो काबिलियत है वह राहु प्रदान करता है। तो ये एक अच्छा पहलू है इस केस में जो राहु दे सकता है यदि अच्छे योग हों कुंडली में। तो नेक्स्ट जो बात आती है कि यह एक एक सुरक्षा एक या प्रोटेक्टिव एटीट्यूड प्रदान करता है, क्योंकि चंद्रमा और कर्क राशि दोनों ही ममता के राशि और ग्रह माने गए हैं। एक मातृत्व गुण होता है उनमें, और राहु का नेचर क्या होता है, हर चीज को विस्तारित कर देना। Rahu is expansion of the qualities of the planets and the zodiac signs. तो यानी कि जिस राशि में वो बैठता है, जिस ग्रहों के साथ बैठता है, उनके गुणों में वृद्धि और विस्तार पैदा करता है राहु। तो अगर चंद्रमा के राशि में बैठेगा और चंद्रमा से उसको सहयोग है तो मातृत्व में व्यक्ति के काफी हद तक जो है बढ़ावा और विस्तार पैदा करता है, उसको काफी हद तक फैलाता है। इसलिए ये protective, caring, warm, motherly, empathetic nature व्यक्ति को प्रदान करता है। या तो एक एक मदरली एटीट्यूड जिसको हम कहें वो राहु यहाँ दे सकता है। दूसरों की आप परवाह करते हैं, ये नहीं कि अपने बारे में ही सोच रहे हैं। हालांकि ये राहु के विपरीत है गुण, क्योंकि राहु जो है अपने बारे में सोचने वाला ग्रह है, स्वार्थ सिद्धि का ग्रह है, दूसरों के बारे में कभी नहीं सोचता। परंतु जैसा मैंने कहा, अगर ऐसी परिस्थिति बनेगी, चंद्रमा से उसे सहयोग प्राप्त होगा और कुंडली में अन्य योग अच्छे हैं, तो ये व्यक्ति को उतना ही ज़्यादा दूसरों के प्रति सोच रखने वाला निस्वार्थ भाव का व्यक्ति भी बनाता है। इसके अलावा व्यक्ति के भीतर अपनी जो भी चीज़ें होती हैं जीवन में, उनके प्रति हाँ थोड़ा सा, थोड़ा नहीं काफ़ी हद तक लगाव पैदा करता है, क्योंकि चंद्र, राहु और कर्क ये मोह को कंट्रोल करते हैं। राहु, चंद्रमा और कर्क राशि मोह को दिखाते हैं, अटैचमेंट। तो अटैचमेंट यहाँ पर किसी भी चीज़ से हो सकता है, हालांकि अटैचमेंट उससे होगा जो आपके लिए चीज़ बहुत ही इमोशनल और सेंटिमेंटल वैल्यू की है, उसी के थ्रू अटैचमेंट ज़्यादा क्रिएट होता है। ये नहीं कि बहुत ज़्यादा आप आ, किसी ऐसी चीज़ के प्रति आकर्षित हैं या मोह उसके प्रति जागृत ज़्यादा है जो कि जिससे लगाव ज़्यादा खास नहीं पैदा हो रहा। तो अक्सर जो है यहाँ पर हम देखते हैं कि आपका जो एक लगाव है या मोह है या एक सेंटिमेंटल इमोशनल अटैचमेंट है, वो माँ से, माँ के तरीके की स्त्रियों से, यानी आपके दादी, नानी, ग्रैंड मदर या मदर लाइक फिगर्स जो हैं उनसे काफ़ी ज़्यादा प्रदान करता है लगाव और प्रेम। इसके अलावा घर परिवार, क्योंकि कर्क राशि और चंद्रमा दोनों घर परिवार को दिखाते हैं, तो आपके परि, परिवार से लगाव पैदा करे। और आप जो अपनी संपत्तियां खुद आपने अर्जित की हैं, ये नहीं कि आपको विरासत में मिली हों, पर विरासत से भी लगाव होता है, ऐसा नहीं है, पर विरासत में अक्सर क्या है, उन लोगों से, ना कि उन लोगों की मिली हुई चीज़ों से, यानी आपके माता पिता, दादी, नानी, अन्य परिवार के सदस्य, उनसे लगाव ज़्यादा प्रदान कर देगा अपने देश के लोगों से, क्योंकि चौथा भाव क्या है, आपका घर। तो घर आपका यही नहीं कि आपका एक परिवार है, आप जिस देश के वासी हैं वो भी आपका घर ही है, होमलैंड। तो न, जिन लोगों के भीतर राष्ट्रवादिता बहुत होती है, पेट्रियोटिज्म, वो यहाँ पर दिखाई पड़ता है। आ, अपने चीज़ों से लगाओ, देश से लगाओ, घर से लगाओ, आ, आ, अपने आ, यानी कि संपत्तियाँ जो आपने अर्जित करी और बनाई, तो आपका जो घर है लिटरल होम, जो ईंटे पत्थर का घर है, उससे भी आ, अपने व्हीकल्स जो आपने कोई आ, बहुत सेंटिमेंटल वैल्यू हो जिनसे, यहाँ पे ध्यान रखिए, पोसेशंस जो होते हैं उन उनसे लगाव तभी होता है जब सेंटिमेंटल वैल्यू होगी, वरना नहीं होगा। ये नहीं कि हमने खरीदा था तो हमें लगाव है, ऐसा नहीं। यहाँ पे उससे कोई भावनाएं जुड़ी होंगी, कोई लोगों के साथ यादें जुड़ी होंगी, तभी आपके भीतर लगाव पैदा करेगा ये, अन्यथा नहीं करेगा। तो पशु पक्षियों से लगाव, क्योंकि मातृत्व का भाव है, तो मातृत्व का भाव और चंद्रमा प्रकृति को कंट्रोल करता है, तो प्रकृति के प्रति भी लगाव बढ़ा देगा। तो यही नहीं है कि आप सिर्फ पशु पक्षी अपने लोगों से ही प्यार करते, पशु पक्षी से लगाव है, प्रकृति का संरक्षण है। जो लोग आपका जैसे एनवायरनमेंट के लिए काफ़ी कॉन्शियस है, क्लाइमेट चेंज के लिए काफ़ी कॉन्शियस है, उनके उन उस तरीके की मेंटेलिटी भी ये प्रदान करता है कि प्रकृति का भी संरक्षण किया जाए, क्योंकि संरक्षण जो है वो मुख्य गुण है किसका, चंद्र का और कर्क का। तो राहु उस संरक्षण की भावना को बढ़ा देता है। आप जो है हर चीज़ जो आपके लिए मायने रखती है, हर चीज़ जो आपको आपको एक अंदर से फीलिंग ऑफ सिक्योरिटी प्रदान करती है, एक अटैचमेंट की भावना प्रदान करती है, आप उसे संरक्षित सुरक्षित रखना चाहेंगे, ये राहु है। इसीलिए यहाँ पर मोह उत्पन्न होता है, क्योंकि चंद्र, राहु और कर्क ये मोह को बढ़ाते अवश्य हैं इस परिस्थिति में। अगला एक और पॉइंट है कि शुरुआत में, क्योंकि चंद्रमा और कर्क विशेषकर ये चौथे भाव को मूल रूप से नियंत्रित करते हैं और ये हमारे बचपने का भी होता है, जो हमारी फैमिली अपब्रिंगिंग होती है, बचपन से हमने जो संस्कार लेकर के बड़े होते हैं, जो भी घर परिवार का माहौल हमें प्राप्त होता है जीवन में, वो भी यही कंट्रोल करता है। तो ये अक्सर दिखाई सकता है, क्योंकि राहु क्या है, कंफ्यूजन। राहु आपके मन का असमंजस है, भय है, चिंताएं हैं, किसी प्रकार का जो है एक एक डाउट है, विस्मय है, वो सब राहु है। तो यहाँ परिस्थिति ये भी होती है कि शुरुआती अगर अगर चंद्र वगैरह अच्छे हैं कुंडली में, तो ये शुरुआत में व्यक्ति के भीतर असमंजस देगा, काफ़ी ज़्यादा इमोशनल कन्फ्यूजन क्रिएट करता है, मेंटल कन्फ्यूजन क्रिएट करता है, आप निर्णायक क्षमता आपकी घट जाती है, अटेंशन स्पैन घट जाता है, चीज़ों के प्रति आसानी से जो है ध्यान नहीं लगा पाते, कई बार आ, आसानी से दूसरों से प्रभावित हो जाते हैं या उनकी बातों में आ जाते हैं या उन पे भरोसा कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि करुणा ज़्यादा है, तो आपको कोई भी व्यक्ति जो है आपका आसानी से फ़ायदा उठा सकता है। इस केस में यदि भावनाएं ज़्यादा हैं तो आप आप इमोशनल इंसान हैं तो तो आ, आपका इंटेंशन अच्छा होगा, पर दूसरे अन्य धूर्त और ख़राब व्यक्ति उसका गलत इस्तेमाल या फ़ायदा उठाते हैं, ऐसा देखने मिल सकता है। और दूसरा व्यक्ति कल्पना कल्पनाओं में ज़्यादा डे ड्रीमिंग की आदत होने लग जाती है, हकीकत से वास्ता घटता चला जाता है और वास्तविकता कम होती चली जाती है, आप निर्णय नहीं ले पाते, मिसडायरेक्शन मन में बहुत पैदा होता है कि हम करें तो करें क्या, ये नहीं समझ आता, इम्प्रैक्टिकलिटी बढ़ने लगती है, आसानी से दूसरों के बहकावे में आकर के किसी गलत संगति का शिकार भी हो सकते हैं। ये सब चीज़ें जो है शुरुआत में दिखाई पड़ती हैं। अगर चंद्रमा अच्छा है तो भी ये होगा, अगर चंद्र अच्छा नहीं है तो तो अभी बात करेंगे उसके सिनारियो के बारे में, पर यदि चंद्र अच्छे हैं, लग्न का स्वामी ठीक है और राहु को सपोर्ट देते हैं, तो भी जीवन के शुरुआत के स्थिति में in the initial period of the life these results will be there, इससे बचा नहीं जा सकता, कहीं ना कहीं ये चीज़ें होंगी। पर जीवन के खास तौर से यदि एक बार व्यक्ति अपनी काम करना शुरू कर देता है, यानी जिस उम्र में उसने जो है अपना नौकरी चाकरी चालू करी, या 28 से 30 साल के बाद जो भी पहले हो जाए, उसके बाद मेंटल क्लैरिटी और मैच्योरिटी आनी शुरू होती है। आप जो है आपके मन का वहम, असमंजस और भय घटते हैं। ये सारी जो नकारात्मकताएं थीं जो आपको पहले सताती थी वो दूर होने लगती हैं। एक होता है ना, सूर्य जो है बादल के पीछे छुप जाता है, पर वो परमानेंट स्टेट नहीं है। जब बादल हटेंगे तो अल्टीमेटली सूर्य की रोशनी सामने आ जाएगी। वही परिस्थिति यहाँ पे एक ए, ए, होती है कि शुरुआत में बहुत सारा जो है मेंटल कंफ्यूजन रहता है, हम निर्णय नहीं ले पाते, परंतु एक उम्र के बाद मैच्योरिटी आती है और उसके बाद व्यक्ति वयस्क हो जाता है। उसको दोबारा जो है ऐसा एक आ, कहें कि आ, आप भावनाओं में बहते चले जा रहे हैं और उसके मद्देनज़र कोई आपका निर्णय सही नहीं, ये स्थिति दोबारा नहीं दिखाई पड़ती। परंतु इसके पीछे एक बहुत महत्वपूर्ण जो ये होता क्यों है और होता कैसे है, क्यों नहीं कैसे है, वो ये कि, और ये बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि राहु यहाँ पर कोई ना कोई झटका जरूर पैदा करता है ज़िंदगी में। आपको उस कंफ्यूजन की स्टेट से या उस एक्सेसिव इमोशनल स्टेट से हकीकत में, रियलिटी में थोड़ा सा लाने के लिए वो कोई ना कोई सडन जोल्ट या शॉक प्रदान करता है इमोशनली, ताकि आप अपने गलतियों को पहचान सकें, चीज़ों को एज इट इज़ देख सकें और क्लैरिटी आपके मन में आ पाए। ये चीज़ वो प्रदान करेगा, क्योंकि राहु अगर अच्छा सहयोग प्राप्त कर रहा है तो ही ये करेगा, अन्यथा ये नहीं करेगा। तो यहाँ पे इसीलिए मैंने कहा कि जीवन के शुरुआत के काल में, यानी खास तौर से अर्ली एज में पकड़ के चलिए 21, 22, 23 साल तक, ये चीज़ें बहुत भीषण मात्रा में होती हैं, काफ़ी ज़्यादा होंगी। पर उसके बाद एक जीवन के कोई ऐसे घटनाक्रम जो आपको अपने ही भीतर झांकने के लिए मजबूर कर दें, आपको एक सडन जो है झटका, आकस्मिक जो है झटका प्रदान करें कि आदमी जो है एकदम से देख पाए कि नहीं ये क्या हो रहा है और हम कहाँ गलत कहें और हमें किस तरीके से सुधार की ज़रूरत है। तो वो फिर सेल्फ इम्प्रूवमेंट देता है। और उसके बाद जो मैंने अच्छे गुण कहे थे वो अच्छे गुण तो व्यक्ति के भीतर रहते ही हैं, परंतु तब क्या होता है कि व्यक्ति अब भावनाओं में बहने वाला व्यक्ति नहीं, कोई उसका फायदा उठा ले ऐसा व्यक्ति नहीं, बल्कि बुद्धि का भी प्रयोग कर अपने भीतर के जो गुण हैं उनका सकारात्मक जो है एक तरीके से आ, उनको दिशा दे पाता है। ये चीज़ यहाँ दिखाई पड़ती है। खास तौर से यदि राहु अश्लेषा में होगा और बुध या शनि का प्रभाव ज़्यादा होगा तो ये व्यक्ति को बुद्धिशाली भी बनाएगा, चतुर और चालाक भी बनाएगा। आप जैसा मैंने कहा दूसरों के भावनाओं और संवेदनाओं को भांप लेंगे। कई लोग होते हैं जिनको समझ नहीं आता, परखने की काबिलियत नहीं होती, वो खाली इमोशनल तो होते हैं पर उनको यह नहीं समझ आता कि सामने वाला व्यक्ति सही है या गलत, या वह सोच कैसा रहा है या उसकी भावनाएं किस तरीके की हैं। पर यदि इस तरीके की स्थिति है, यानी बुध शनि का प्रभाव ठीक है, राहु के ऊपर या चंद्र के ऊपर जा रहा है, तो ये व्यक्ति को वह बुद्धि और सोच भी और चालाकी और चतुरता भी प्रदान करेगा कि आप सामने वाले व्यक्ति के बारे में भी समझ पाए बिना कुछ उसके कहे ऐसा।
तो एक गुड जजमेंट फिर ये देता है। तो ये काफ़ी अच्छे गुण थे। इसका बेस्ट एग्जाम्पल जैसा मैं कहूँ, महात्मा गांधी। महात्मा गांधी के केस में चंद्रमा राहु दसवें भाव में बैठे हैं। तो इस केस में जैसा मैंने कहा कि अर्ली, अगर आप उनकी जीवनी वगैरह पढ़ेंगे तो अर्ली लाइफ में उन काफ़ी ज़्यादा जो है उनका यही हाल रहा है, कुसंगति और बहुत ज़्यादा नकारात्मक पक्ष जीवन का उनके ख़ासतौर से अर्ली टीनेज ईयर्स में बहुत सारा रहा। उसके बाद फिर जो है सडन झटका और लाइफ में, और उसके बाद ही ग्रू अप, और उनके जीवन में कई सारे झटके रहे हैं। तो अगर आप उनकी जीवनी पढ़ें तो बिल्कुल राहु कर्क राशि में, but it is a positive Rahu, क्योंकि चंद्रमा राहु दशम भाव में मजबूत बैठे हैं, ताकतवर हैं, इसलिए it is not a negative Rahu, it is a good one. तो उसके अच्छे परिणाम उनके जीवन में दिखाई पड़ते हैं। और जैसा मैंने कहा, व्यक्ति के भीतर अब प्रेम और करुणा और भावनाएं पूरे सबके प्रति आ जाएंगी, क्योंकि राहु क्या है, अगर आ, आ, दूसरों के प्रति संरक्षण का भाव, करुणा का भाव, सब भावनाओं को बढ़ा रहा है, तो वो यही नहीं, यहीं तक सीमित नहीं रखेगा कि आप अपने घर परिवार से ही प्यार करते हैं, आप अपने माता पिता बच्चे और बीवी से ही प्यार करते हैं, नहीं, आप अपने देश से भी प्यार करेंगे, आप पूरी मानव जाति से प्यार करेंगे या पूरी प्रकृति से प्यार करेंगे। ये डिपेंड करता है लेवल कितना हाई है, जितना हाई लेवल होगा उतना ज़्यादा विस्तार फैलता चला जाएगा। तो you will not be limited to only your family members and the material possessions which have sentimental emotional value to you, but also आप जो है उनके प्रति भी सजग हो जाएंगे जो कि मानवता का, प्रकृति का जो है मुख्य हिस्सा बनते हैं। तो यहाँ पर वह भी दिखाई पड़ेगा और ये सबसे उच्चतम स्तर होता है राहु का इस, और जो उनके केस में दिखाई पड़ता है। ये ऑब्वियसली कम है, but in this case it can give this. Rahu इस परिस्थिति में माँ के स्वास्थ्य को नुकसान भी पहुंचा सकता है यदि आ, ऐसे कुंडली में योग बन रहे हैं तो। पर आ, अगर सामान्यतः रूप से देखा जाए तो ये व्यक्ति को एक अच्छा घर परिवार वातावरण बचपना प्रदान करता है इन जनरल। पर जैसा मैंने कहा अन्य योगों को देखें, ये नहीं कि सिर्फ एक पोजीशन पे जज कर रहे हैं आप। तो ये अच्छे परिणाम थे। अब दूसरा केस, सब केस लेते हैं कि यदि चंद्रमा लग्न के स्वामी पीड़ित हैं, अच्छी स्थिति में नहीं है, खराब योग बना रहे हैं तो, और राहु को कोई सहयोग नहीं दे रहे हैं तो क्या होगा। तो अब जैसा मैंने कहा राहु के लिए ये ऑलरेडी एक अच्छा साइन नहीं माना जाता, ये एक अशुभ राशि है, शत्रु राशि है। राहु इसमें भीषण नकारात्मक पर, परिणाम दे सकता है, पूरी क्षमता होती है उसके पास। तो अब उन्हीं नकारात्मक परिणामों की चर्चा करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले फिर से पुनः आग्रह है कि इसको ज्ञान के स्रोत की तरह लीजिए, इससे ज़्यादा कुछ नहीं, किसी भी निष्कर्ष पर इमीडिएटली मत आइए, क्योंकि हो सकता है, जैसा मैंने कहा, राहु केतु की एनालिसिस काफ़ी कठिन होती है, प्रॉपर देखिए फिर किसी नतीजे पे आइएगा। आ, तो अब नकारात्मक पक्षों की बात करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ ये दिखाई पड़ता है कि यदि चंद्र लग्न के स्वामी कमजोर हो गए, राहु को सपोर्ट नहीं है और राहु भी अगर कोई नकारात्मक योग बना दे रहा है कुंडली में, तो ये व्यक्ति के भीतर अब भावनात्मक अस्थिरता पैदा करता है, भावनात्मक असुरक्षा, आरक्षिता, आरक्षितता का भाव, emotional instability, disturbance and vulnerability and insecurity at a highest level create करेगा। दूसरा, या तो व्यक्ति के भीतर बहुत ज़्यादा भावनाएं होंगे कि भावनाओं में बहे पड़े हैं, कुछ समझ ही नहीं आता, या फिर भावनाएं, भावना विहीनता हो जाएगी कि भावना है ही नहीं, या तो you are emotional fool और emotionless, either of these two things. Because Rahu क्या है, एक्सट्रीम्स। राहु जो होता है वो बिल्कुल एक्सट्रीम चीज, या तो बिल्कुल पॉजिटिव या बिल्कुल नेगेटिव, एक्सट्रीम्स को कंट्रोल करता है, पराकाष्ठा किसी भी चीज की। तो अब यहाँ पे कर्क राशि क्या है, चंद्रमा क्या है, भावनाएं हैं, तो या तो भावनाएं हद से ज्यादा हैं या बिल्कुल ही नहीं है, ये दिखने मिल सकता है। दूसरा, ये रहस्यात्मकता बढ़ा देता है, सीक्रेटिव बनाता है बहुत ज़्यादा। और अब क्योंकि चंद्रमा और कर्क हमारी सोच, मन, बुद्धि को नियंत्रित करते हैं, हम जैसे सोचते हैं, हमारे मन में कैसे विचार आते हैं, हमारा क्या स्वभाव है, इसको ये नियंत्रित करते हैं। और राहु एक जो अच्छा ग्रह नहीं है, और इस केस में यदि चंद्रमा लग्न के स्वामी कमज़ोर होंगे या अच्छे स्थिति में नहीं होंगे और राहु इस राशि में होगा, तो अब यह क्या करेगा, आपके मन, आपकी सब भावनाएं, आपकी सोच, आपकी बुद्धि को भी खराब करेगा। नकारात्मक पक्ष विचारों में बहुत ज़्यादा भरता है ये। तो किस तरीके के नकारात्मक पक्ष हो सकते हैं जो अब गुण या गुण जो स्वभाव में आएंगे, उनमें छल, कपट, धूर्तता, रहस्यात्मकता, अत्यधिक विश्वासघात, लालच, राग, द्वेष, ईर्ष्या, झूठ, चोरी, मक्कारी, अत्यधिक स्वार्थ कि आपको किसी दूसरे की परवाह ही ना हो, और किसी भी प्रकार का सोशियोपैथिक या नाइलिस्टिक बिहेवियर देखने को मिल सकता है। और ऑब्वियसली ये बहुत सारा नकारात्मक पक्ष है, पर जैसा मैंने कहा इस तरीके के लोग समाज में मौजूद हैं। तो ज्योतिष का उद्देश्य होता है एज इट इज़ चीज़ों को देखना, सिर्फ अच्छा अच्छा लेना नहीं या सिर्फ बुरा बुरा लेना नहीं, दोनों दोनों को निष्पक्ष रूप से देखने का प्रयास करें। अगला चीज़ ये भी है कि ये व्यक्ति के भीतर, व्यक्ति के जीवन में किसी भी तरीके के आ, बहुत ज़्यादा ट्रॉमा, यानी कोई दुर्घटनाएं हैं या कोई ऐसी घटनाएं जिनका बहुत ज़्यादा आघात पहुंचा हो मानसिक रूप से, भावनात्मक रूप से, ऐसी चीज़ें दे सकता है। माँ के साथ खराब संबंध या बहुत ही ज़्यादा आघाती स्वभाव जो है संबंध रहा हो, अब्यूजिव रिलेशनशिप विद मदर या मदर लाइक फिगर्स, या माँ का माँ की मृत्यु हो गई हो, या माँ का स्वास्थ्य बहुत ज़्यादा खराब रहता हो, या माँ आपके जीवन में कभी मौजूद ना रही हो जीवित होते हुए भी, ये सारी चीज़ें देखने मिल सकती हैं। दूसरा, एक बहुत ही जो है परेशानियों से, दुविधाओं से, समस्याओं से और कठिनाइयों से भरा हुआ बचपना ये प्रदान करता है। Bad and traumatic and disturb childhood. दूसरा, बहुत ज़्यादा जो है ये एक इच्छा पैदा करता है किसी भी तरीके की भावनात्मक सहयोग के लोगों के द्वारा, और एक भय पैदा करता है अकेलेपन का। तो फियर ऑफ लोनलीनेस या इमोशनल सपोर्ट की डेस्परेट नीड दिखाई पड़ सकती है, जो कि यहाँ पे व्यक्ति को बहुत ज़्यादा भावनात्मक रूप से असुरक्षित बनाती है, इमोशनली इनसिक्योर बनाती है और इस कदर मानसिक रूप से तोड़ कर रख देती है, कमज़ोर कर देती है कि व्यक्ति अपना शोषण करवाने तक के लिए भी राजी होता है। तो राहु कैन ब्रिंग एक्सप्लॉइटेशन, शोषण ला सकता है, पर क्या वह विक्टिम बनाएगा या विक्टिमाइज करवाएगा, ये डिपेंड करता है मंगल पर कि शोषण करने वाले बनेंगे या शोषण आपके ऊपर किया जाएगा, ये निर्भर करता है मंगल के ऊपर। और शोषण किसी भी प्रकार का हो सकता है, फिजिकल, सेक्सुअल, वर्बल और एनी और इमोशनल और मेंटल और एनी काइंड। तो any kind of abusive behaviours can be seen in this case. अगला पॉइंट ये भी आता है कि मंगल सॉरी चंद्रमा और कर्क क्या होते हैं? मन, बुद्धि, भावनाएं। तो ये किसी भी तरीके के मानसिक रोग पैदा कर सकते हैं, मनोवैज्ञानिक रोग पैदा कर सकते हैं, mental, emotional, psychological and psychotic problems ये दे सकते हैं। तो चाहे वह छोटी सी लेके बड़ी बीमारियां कुछ भी हो, वही डिपेंड करेगा किस प्रकार के योग हैं। तो ये depression, anxiety, paranoia, phobia, fear, schizophrenia, all psychotic disorders, socio और साइकोपैथ्स, बहुत ज़्यादा भय होना, किसी चीज़ से खुशी न मिलना, भीषण असंतुष्टि का भाव, सुसाइडल टेंडेंसीज, ये सारी चीज़ें जो नकारात्मक पक्ष है या लर्निंग डिसेबिलिटी, ये सब दे सकता है ये। पर इसके लिए जैसा मैंने कहा योग देखें, किसी भी एकदम से निष्कर्ष पर मत आइए। दूसरा, एडिपस या इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स बढ़ा देता है, और ये लोगों में बहुत कॉमन है, बड़ी उम्र तक दिखाई पड़ता है। ये कोई ये कोई डायग्नोज्ड डिसऑर्डर नहीं है, ये पर्सनालिटी का ट्रेट होता है। आप इसके बारे में इंटरनेट पर और पढ़ सकते हैं अगर आपकी इच्छा है। बट एडिपस और इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स ये दे सकता है काफ़ी भीषण मात्रा में, जो आगे पर्सनालिटी को डिस्टर्ब कर देती है। दूसरा, कंसंट्रेशन या अटेंशन स्पैन बहुत कम होता है, या किसी काम में मन नहीं लगता, आलस बहुत भयंकर होता है। पर्सनालिटी जो होती है व्यक्ति की उसकी ख़राब कर देता है, व्यक्तित्व को कमज़ोर कर देगा किसी भी, और व्यक्तित्व को कैसे कमज़ोर करेगा? किसी भी सदस्य, खासतौर से माँ के द्वारा बहुत ज़्यादा ओवर प्रोटेक्शन के कारण, तो आपकी पर्सनालिटी को रुइन करता है कि आपके किसी परिवार के सदस्य के या खासतौर से माँ के द्वारा आपका ओवर प्रोटेक्शन किया गया। तो people who are totally dependent on parents, particularly mother, and they are not able to take any decisions, अपने घर परिवार और माँ के ऊपर ही इतना निर्भर कर जाते हैं बड़ी उम्र में भी कि उनको अप, अपने लिए अपने आप नतीजे या निर्णय लेने में बड़ी परेशानियाँ होती हैं।
ये जो ये एक बहुत बड़ा फ्लॉ है पर्सनालिटी का, जो रिकॉग्नाइज नहीं किया जाता, पर ये है, जिससे बहुत सारी परेशानियां जीवन में अन्य इलाकों में देखता है व्यक्ति, तो यह भी यहाँ देखने मिल सकता है। सेल्फ कॉन्फिडेंस, आत्मविश्वास बहुत कम हो जाता है। विकृतिकरण देता है स्वभाव में या सोच में, ईर्ष्या पैदा करेगा, सारे षड्रिपु बढ़ सकते हैं, काम क्रोध लोभ मोह मद मात्सर्य सब बढ़ जाएंगे। खास तौर से मोह बहुत बढ़ता है, excessive attachment to with all the things in life बहुत ज़्यादा बढ़ता है, और जिसके कारण भय पैदा होता है और इमोशनल इनसिक्योरिटी बहुत पैदा होती है, मन में संदेह बहुत पैदा होते हैं, आप किसी पर विश्वास नहीं कर पाते हैं, आ, किसी के साथ जो है एक आ, आ, मिलनसार व्यक्तित्व नहीं बन पाता आपका कि सोशलाइज कर पाएँ। चीज़ों के प्राप्त हो जाने के बावजूद भी खुशी नहीं महसूस होती। आ, दूसरा, सेपरेशन फ्रॉम होमलैंड या फैमिली दिखाई सकता है कि आप किसी भी कारण कि घर परिवार के साथ आप रह नहीं पा रहे, कोई भी कारण हो सकता है। दूसरा, संपत्ति का विनाश हो जाना, संपत्ति या तो मिल नहीं रही है, बना नहीं पा रहे हैं, या मिली और बनी तो वह खत्म हो गई, टिकी नहीं, वह भी देखने मिलता है। इसके अलावा कोई कुसंगति है, खराब संगति के कारण खराब गुण और व्यवहार का बन बनना या पनपना देखने मिल सकता है। आत्मघृणा, सेल्फ लोदिंग जिसे कहें, वो यहाँ देखने मिलती है। डिसीजन मेकिंग कुछ नहीं होता है, आप निर्णय लेने की क्षमता शून्य हो जाती है अगर बहुत ज़्यादा नेगेटिव बिहेव कर रहा है तो। छोटी छोटी बातें में भी कंफ्यूजन इतना होगा कि आप निर्णय ही नहीं ले पाते कि करें क्या, ऐसी कंडीशन। एडिक्शंस के दे सकता है, किसी प्रकार की बुरी लतें कुछ भी हो सकती हैं वो। रॉन्ग लाइफ चॉइसेस ना, क्योंकि निर्णायक क्षमता सही नहीं और गलती से भी अगर ये जो है किसी हम इंपॉर्टेंट लाइफ डिसीजंस की अगर बात कर रहे हैं तो वहाँ पर मिसडायरेक्शन पैदा करता है। यानी राहु जो है मृगतृष्णा का ग्रह माना गया, तो वह ऐसी चीज़ें पैदा करेगा जिन ऐसी चीज़ों के प्रति आकर्षण पैदा करेगा जो कि हकीकत में आपके पास कभी आ नहीं सकती। पर व्यक्ति का ऐसा गहन आकर्षण होता है कि उनके प्रति ही वह बढ़ता है, कार्य करता है, अंततः उसको वह चीज़ें हासिल नहीं होती। तो ये मिसडायरेक्शन जो है वो जीवन के किसी भी क्षेत्र में दिखाई पड़ सकता है, चाहे वह पढ़ाई लिखाई हो, करियर हो, रिलेशनशिप्स हो, कुछ भी हो, उनमें ये देखने मिल सकता है। इसके अलावा आलस्य बहुत बढ़ता है या काम के प्रति अनिच्छा होने लगती है, काम करने मन नहीं लगता है या इच्छाएं बहुत हैं पर करना कुछ नहीं चाहते, ऐसी परिस्थिति। और परजीवी वाला जीवन, living like a parasite, this can be seen, क्योंकि राहु क्या है, अपनी कोई पहचान नहीं, दूसरों से बोरो करता है, तो you will be borrowing everything in the life. But obviously ये बहुत ही आ, ऐसे परिणाम है जिनके लिए आपको पूरी कुंडली का अध्ययन करना चाहिए, फिर ही किसी निष्कर्ष पर आइए। ये सेडिस्टिक और मैसोचिस्टिक ट्रेट्स भी दे सकता है, क्योंकि जैसा मैंने विकृतिकरण की बात करी थी तो राहु इस तरीके के परिणाम भी दे सकता है।
और अगर हम आ, कुछ ऐसे कार्य क्षेत्रों की बात करें जो कि नकारात्मक है, अभी अच्छे क्षेत्रों के बारे में आखिरी में चर्चा करेंगे किस तरीके के करियर के लिए अच्छा है, परंतु किसी भी तरीके का अपराध है, mafia, drugs, human trafficking, money launderers, ये सब इससे देखे जा सकते हैं अगर कुंडली में नकारात्मक योग है तो। तो हमने दोनों सूरतों के बारे में जाना और ये पहली कंडीशन खत्म हो गई, यानी राहु जब केतु से ज़्यादा ताकतवर है तो क्या परिणाम होंगे उसके बारे में हमने जाना, अच्छे और बुरे दोनों पक्षों को समझा है। अब अगले पॉइंट पे तीसरा सिनारियो पे आते हैं, तीसरा केस, तीसरी परिस्थिति वो है जब केतु राहु से ज़्यादा ताकतवर है तब क्या परिणाम होंगे। और इसमें पहला सब केस कि यदि केतु राहु से ताकतवर है और शनि चंद्र लग्न के स्वामी अच्छी स्थिति में बैठे हैं, केतु को सहयोग देते हैं, तब क्या परिणाम होंगे, इसकी चर्चा करते हैं। तो यदि शनि चंद्र लग्न के स्वामी मजबूत हैं, केतु को सहयोग मिल रहा है, अच्छे योग बन रहे हैं, तो ऑब्वियसली ये अच्छे परिणाम देगा। तो यहाँ पे अब देखिए रिजल्ट्स जो हमने अभी देखे थे उनमें कितना परिवर्तन आ जाएगा क्वालिटीज़ में, इसको देखें तो यदि केतु ज़्यादा ताकतवर हो जाएगा तो ये व्यक्ति को और अच्छे परिणाम दे रहा है तो ये व्यक्ति को एक्शन ओरिएंटेड बनाता है, यानी कर्म के प्रति सजग व्यक्ति, कर्मनिष्ठ व्यक्ति, क्योंकि शनि कर्म का ग्रह है और केतु कर्म का ग्रह नहीं है, परंतु उसको शनि के परिणाम देने, और मकर राशि कर्म की है, मूलतः दसवें भाव की है, तो मकर के परिणाम दिखाई पड़ेंगे। परंतु केतु जो होता है वह अंतिम परिणाम में जो है इच्छा या उसका एक आकर्षण नहीं होता, क्योंकि केतु जो है वो वैराग्य का ग्रह है, मोक्ष का ग्रह है, इसलिए उसका जो अटैचमेंट है विद द डिजायर्स और the results of the desires वो नहीं होता। इस तो इस कंडीशन में क्या है कि व्यक्ति को कर्मनिष्ठ बनाता है, परंतु टुवर्ड्स द हायर कॉज और पर्पस, यानी आपके लिए एक उच्चतम लक्ष्य व्यक्ति अपने लिए तैयार करता है, जिसका जिसका एक सिग्निफिकेंस हो, जिसका एक जीवन में महत्व हो बड़ा, जिससे करके जिसको प्राप्त करके व्यक्ति जो है अपने आप को इस तरीके से महसूस कर सके कि हाँ उसने जीवन में कुछ बड़ा किया जिससे लोगों को भी फायदा हो, इस तरीके की मेंटेलिटी। क्योंकि सामने कौन है कर्क में, कर्क राशि क्या थी, इमोशंस की, वो आएगी दूसरों के प्रति जो है कंपैशन की वो राशि है, तो वहां पे कर्क राशि का तत्व आता है। ऐसा नहीं कि कर्क राशि के तत्व नहीं आएंगे, पर अग, अगर केतु ताकतवर होगा तो कर्क राशि के तत्व किस संबंध में आएंगे कि हम ऐसा काम करें जिससे अंततः बड़े पैमाने पर लोगों को भी कोई जो है फायदा पहुंच सके। तो हमारी जितना सामर्थ्य है हम उस लेवल पर रह करके इस कार्य को अंजाम दें, इस तरीके की सोच वह बना, बनाने के लिए व्यक्ति को प्रेरित करता है। यदि अच्छे योग बनेंगे तो, अन्यथा ये नहीं होगा। परंतु यहाँ पे जैसा मैंने कहा, इमोशनल और सेंटिमेंटल वैल्यू या अटैचमेंट जो है वो राहु कारण सामने से आ रहा है और हायर कॉज और पर्पस मैटर करता है। ये नहीं कि इस काम को करके हम जो है बहुत पैसा कमा लेंगे, बहुत नाम हो जाएगा, बहुत लोग हमें जान जाएंगे, पद प्रतिष्ठा, मान सम्मान, प्रभुत्व प्राप्त हो जाएगा। इसके प्रति व्यक्ति बहुत ज़्यादा आकर्षित नहीं होता यदि केतु ताकतवर है राहु से तब। उनको अपने एम से मतलब है, उनको अपने जो है कार्य से मतलब है, इस बात से मतलब नहीं कि उससे मिलने वाले जो हमारे फल हैं उन उनमें बहुत ज़्यादा आकर्षण या आसक्ति ये प्रदान नहीं करता। इसके अतिरिक्त इंट्रोवर्जन, अंतर्मुखी बनाता है व्यक्ति को और गंभीर स्वभाव प्रदान करता है, पर फोरसाइटेडनेस होती हुई। शनि क्या है? दूरदर्शिता का ग्रह है, तो एक गरुड़ दृष्टि प्रदान करता है, यानी गरुड़ क्या है? दूर दूर तक देखने की क्षमता। और केतु क्या है? ऊंचे। Ketu controls the upper direction. Ketu जो होता है वो अपवर्ड डायरेक्शन, जो आपका आपके ऊपर की ऊपरी दिशा है उसको दसों दिशाओं में केतु जो है अपर डायरेक्शन कंट्रोल करता है। इस वजह से ऊंचे रहकर ओवरव्यू जो अगर लिया जाए, इस ये जो खासियत है ये क्या होती है? फोरसाइटेडनेस देती है, दूरदर्शिता प्रदान करती है। ऑब्वियसली इसके लिए चंद्रमा शनि बलवान होने चाहिए, वरना ये नहीं होगा। तो हम उसी की चर्चा कर रहे हैं। अगर ऐसे योग हैं तो ये दूरदर्शिता प्रदान करेगी, व्यक्ति के भीतर नीति कुशल व्यवहार देती है, यानी स्ट्रेटेजिक टैक्टफुल थिंकिंग और गंभीर शांत धैर्यशाली स्वभाव। व्यक्ति एक बार एक कार्य को निष्ठा से पूर्ण करता है नीति अपनाकर, क्योंकि शनि और कर्क क्या, आ, मकर क्या है? ऑर्गेनाइजेशन, यानी अनुशासन का पालन, व्यवस्था का पालन, एक नीति के साथ चलना, ये है वो। तो यहाँ पर व्यक्ति एक निर्धारित अनुशासन, व्यवस्था और नीति के साथ अपने उद्देश्यों को जो है पूर्ण करता है। इसके अलावा केतु एक विचित्र ग्रह माना गया, विचित्रता का स्वामी है। इस वजह से जो कार्य करने का तरीका होता है उसमें किसी तरीके का अनूठा अनोखापन झलकता है। आ, काम करने का कोई अलग नया तरीका जो लीक से थोड़ा सा हटकर माना जाए या कुछ नए इनोवेशंस उसमें लाए जाएं, वह केतु इसमें सहायता करता है। किसी नए ढंग से परिवर्तन लाने की कोशिश, काम को करने का तरीका आप देता है व्यक्ति को। खास बात एक और है कि यहाँ पर यदि ग्रह और योग अच्छे हैं तो ये व्यक्ति को जीवन में पद, सत्ता, अधिकार, मान, सम्मान, सफलता, यश, समृद्धि प्रदान करता है, प्रभुत्व प्रदान करता है। पर एक खास बात है कि ये आ, आ, जैसा मैंने कहा, अगर योग अच्छे हैं तो तो ये व्यक्ति के भीतर उन उस उन चीज़ों से मिलने वाली, यानी इन चीज़ों के प्रति जो आसक्ति का भाव है उसे घटाएगा, समय के साथ घटाता है। एक और ख़ास बात है कि जितनी भी, ये सिर्फ करियर को लेकर के ही नहीं है, ये हो सकता है जिस भाव में ग्रह बैठे हो, ketu बैठा हो, उस पर भी डिपेंड करता है। तो ये कोई ज़रूरी नहीं कि आप पावर, अथॉरिटी और लीडरशिप ये सब अपने करियर में ही पा रहे हैं, हो सकता है ये ketu पे डिपेंड करेगा। तो वो नेचर जो है वो वो डिपेंड्स ऑन द हाउस. तो मान लीजिए ketu अगर दूसरे भाव में है तो दूसरा भाव घर परिवार का हुआ, संपत्ति का हुआ, पैसे का हुआ, धन का हुआ, तो वहाँ पर क्या बनाएगा, फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट अगर ग्रह अच्छे हैं, वरना फाइनेंशियली इनसिक्योर। बट अगर ग्रह अच्छे हैं, ketu ठीक है, तो दूसरे भाव में बैठकर क्या देगा, इंडिपेंडेंस क्रिएट करेगा, खुद का फाइनेंशियल सिक्योरिटी क्रिएट करेगा अगर शुभ है तो, अन्यथा नहीं। और यदि ऐसे ही जिस भी भाव में बैठे, अगर चौथे भाव में बैठा तो चौथा भाव भी आपके घर का है, परिवार का है, आप जहाँ रहते हैं जिस देश में उसका है, तो वहाँ पर मान सम्मान हो, वहाँ पर प्रभुत्व अधिकार प्राप्त हो, वहाँ पर एक नेतृत्व से जुड़ा हुआ कोई कार्य प्राप्त हो, ये चीज़ें वह दे सकता है। ये निर्भर करता है कौन से भाव में बैठा है। इसके अलावा ये अगर कुंडली में अच्छे आध्यात्मिक योग बनते हैं तो कर्म योग के लिए बहुत अच्छी परिस्थिति मानी जाती है। कर्म योग क्या है आप उसको पढ़ सकते हैं, परंतु कर्म योग के लिए मकर, शनि और ketu बहुत ही उच्चतम श्रेष्ठ ग्रह माने जाते हैं, क्योंकि ketu शनि मोक्ष और वैराग्य के ग्रह हैं और मकर राशि कर्म की है। तो कर्म व्यक्ति करने में जो है खाली अपना ध्यान लगाएगा, परिणामों या फलों की प्रति आसक्ति नहीं होती, और यही कर्मयोग कहता है। दूसरा है कर्ता भाव व्यक्ति का धीरे धीरे घटता चला जाता है। तो ये दो ही चीज़ें हैं जो कर्मयोग मुख्य रूप से प्रतिपादित करता है कि पहला अपने भीतर से कर्ता भाव त्यागें और दूसरा कि कर्म कर दें, क्योंकि कर्म आपका मूल गुण है और फल आपके हाथ में नहीं, इसलिए उसके प्रति आसक्ति का भाव त्यागना, यही कर्मयोग है। तो ये भी जो है यदि अच्छे अच्छे योग बनते हैं तो देता है। और क्योंकि सामने कर्क राशि थी तो कर्क राशि क्या है, दूसरों की सेवा, तो शिव ज्ञानी जीव सेवा जिसको कहते हैं वो यहाँ देता है। भगवान का स्वरूप हर व्यक्ति और प्राणी में मौजूद होकर देखने वाले व्यक्ति उसका भगवान के स्वरूप के को जानते हुए उसकी सेवा कर रहा है, यही कर्मयोग है। इसी को शिव ज्ञानी जीव सेवा कहते हैं, वो यह देता है। और ये बहुत ही श्रेष्ठ परिणाम है जो कि कम लोगों में देखने मिलता है, परंतु ketu के पास ये ताकत है, क्षमता है इस परिस्थिति में ये देने की, इसलिए आपको बता रहे हैं। इसके अलावा ये नेचुरल लीडरशिप स्किल प्रदान करता है, क्योंकि ketu क्या है, वह गुण जो हमें ऑलरेडी मिले हैं पूर्व जन्म से, हैं। तो यहाँ पे मकर राशि क्या है, लीडरशिप, नेतृत्व क्षमता है, धैर्य है, व्यवस्था है, अनुशासन है। ये सारी जो चीज़ें हैं ये ना, आ, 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 भीतरी रूप से व्यक्ति के भीतर मौजूद होती हैं।
हो सकता है व्यक्ति को उन्हें उनका एहसास आसानी से ना हो, थोड़ा समय के बाद हो, परंतु मौजूद होती हैं। परंतु एक सबसे खास बात वह यह कि ketu अगर ऐसी परिस्थिति में खासतौर से करियर के लिए आपके लिए जिम्मेदार है या अन्य क्षेत्रों में भी ऐसा देखने देख सकते हैं, परंतु खासतौर से करियर में कि आपका ऐसा अवसर प्रदान करे कि या जहां पर आपको पुरानी सड़ी गली व्यवस्था जो अब किसी भी तरीके से सार्थक नहीं है, खाली और ज़्यादा एक तरीके से भार बढ़ा रही है और उसका कोई कार्य नहीं, उसको हटाकर कोई नई व्यवस्था का लाना ketu दिखाता है। तो bringing new order by purging out the old ineffective या ओल्ड प्री एग्जिस्टिंग इनइफेक्टिव और ऑपरेसिव वर्क स्टाइल और ऑर्डर, ये दिखाता है। तो ये ऐसे मौका या अवसर व्यक्ति को जीवन में प्रदान करता है और ये छोटे या बड़े स्केल पे डिपेंड करता है, कुंडली पे डिपेंड करता है। हर कोई बहुत बड़े स्केल पे कोई प्रधानमंत्री और मंत्री के पद पर जाकर के करे कोई ज़रूरी नहीं है। आप उस लेवल पे भी कर सकते हैं और आप अपने लोकल लेवल पे भी कर सकते हैं, आप अपने घर के लेवल पे भी कर सकते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि लेवल कुंडली पे डिपेंड करेगा कि कौन सी स्थिति, कौन से स्तर पे आप ये कर रहे हैं। पर पर ये जो अवसर है इस तरीके के जीवन में प्रदान करता है। दूसरा, व्यक्ति अपने जीवन में विरासत छोड़ के जाता है यदि ऐसे योग बनते हैं। हर कोई नहीं छोड़ के जाता, परंतु ये लिगेसी एक होती है व्यक्ति की, वह छूटे, इसके योग बनने चाहिए। अगर ऐसे योग हैं कुंडली में तो ये व्यक्ति अपनी लिगेसी छोड़ते हैं और लिगेसी ऐसी जो कि काफ़ी आगे तक कायम रहे, लोग याद करें और एक सकारात्मक विरासत होगी, पॉजिटिव लेगेसी होगी। ये नहीं कि लोग आपको एक कुख्यात व्यक्ति या एक खराब व्यक्ति के नाम से याद कर रहे हैं, बल्कि मान सम्मान की दृष्टि से देखा जाता है, याद किया जाता है, ये भी देता है। एक और ख़ास बात है कि rahu और ketu जो होते हैं वो जीवन में संघर्षों को दिखाते हैं और शनि संघर्षों का ग्रह है। इसके कारण जीवन में कोई शत्रु हैं, आपके आलोचक हैं या किसी भी प्रकार के जीवन की संघर्ष का वातावरण है, उतार चढ़ाव है, देरी है, आ, ये देखने मिलती है। परंतु व्यक्ति अपने पुरुषार्थ से, क्योंकि मकर राशि और शनि क्या है, पुरुषार्थ, कर्म, निष्ठा और आ, संकल्प शक्ति, तो मेहनत के कारण, परिश्रम के कारण व्यक्ति अपने अडिग स्वभाव को कायम रखकर इन सारी बाधाओं को पार कर पाता है और बहुत ज़्यादा इनसे द्रवित नहीं होता। इसके अलावा यहाँ पर दूसरों के एक आलोचना हो या उनकी प्रशंसा हो, उनसे बहुत ज़्यादा कोई प्रभाव ना होना या प्रभावित ना होना ये दिखाई पड़ता है, परंतु ये कम केसेस में दिखाई पड़ता है। आ, ketu यह दे सकता है, इसलिए आपको बता रहे हैं। इसके अतिरिक्त व्यक्ति के भीतर सेक्रीफाइस जिसको कहते हैं, उसकी उस, उसकी एबिलिटी ये क्रिएट करते हैं। किसके लिए? फिर वही जो एक हायर कॉज है जिसमें आप बिलीव करते हैं, जिसके लिए आप काम कर रहे हैं, उसके प्रति आप अपना त्याग की भावना भी ये प्रदान करेगा और व्यक्ति के भीतर त्याग देता है। परंतु एक बात निश्चित है कि ketu यदि अच्छा है और अच्छे परिणाम देने की काबिलियत है तो व्यक्ति को जीवन में धर्म संकट में जरूर डालेगा, और भीषण धर्म संकट होता है। ऐसी कंडीशन जीवन में जरूर पैदा होगी जहां पे आप बहुत ही गहरे द्वंद्व में जाएंगे, धर्म संकट में जाएंगे, जिसमें आपको एक अब आपको आपको अपने धर्म को ध्यान में रखते हुए निर्णय लेना होता है। ऐसी परिस्थिति आएगी जरूर अगर ketu है अच्छा तो, बुरा है तो फिर धर्म संकट ऐसे गुण दे देगा, धर्म संकट मैटर ही नहीं करता, क्योंकि व्यक्ति अधर्मी बन जाता है। अधर्मियों के लिए धर्म संकट नहीं मैटर करता। धर्म जो धार्मिक है, धार्मिक का मतलब रिलीजियस नहीं, धर्म का पालन करने वाला व्यक्ति, वह उसके लिए धर्म संकट मैटर करता है। तो यहां पर जो धर्म संकट है वो जीवन में आएगा जरूर, कभी ना कभी, एक से अधिक बार भी आ सकता है, परंतु आता है। जब आपको एक गहरे गंभीर निर्णय लेने पड़ते हैं जहां पर जो कि बहुत ज़्यादा कठिन है, उन वैसी परिस्थिति ये ज़रूर देगा जीवन में कभी ना कभी। इसके अलावा अब ये तो अच्छे परिणाम हुए। अब आखिरी केस जो बच गया वो है यदि शनि चंद्र लग्न के स्वामी कमजोर पड़ जाए और ketu इस राशि में बैठा है मकर में और अच्छे योग नहीं बना रही है, ketu को कोई सहयोग नहीं है, तो अब जैसा मैंने कहा ketu नकारात्मक परिणाम देगा और कई सारे जो है निगेटिव रिजल्ट्स ये देने की ताकत रखेगा। तो यहाँ क्या-क्या निगेटिव रिजल्ट्स हो सकते हैं उनकी चर्चा करते हैं। तो ये देता है सबसे ज़्यादा भावनात्मक असुरक्षा और आरक्षितता का भाव, emotional fragility, vulnerability and insecurity, Rahu वाला नेचर है। दूसरा मेंटल इनस्टेबिलिटी, यानी किसी भी प्रकार का मानसिक द्वंद्व है या कोई अस्थिरता है या कोई समस्याएं हैं या कोई बीमारियां हैं, ये दे सकता है। बहुत ज़्यादा असमंजस पैदा करता है, और क्योंकि मकर राशि जो होती है वो आपके कर्मों की होती है, तो व्यक्ति ये डिसाइड नहीं कर पाता कि वो करे क्या। आपको यही नहीं पता चलता कि मैं काम क्या करूं, मतलब कुछ भी कि पढ़ाई के ऊपर अगर निर्णय लेना है तो ये नहीं समझ पा रहे क्या पढ़ें, फिर कोई नौकरी करनी है कि और कुछ करना है क्या करें, कौन सा फील्ड अच्छा है ये नहीं पता, क्या काम करें ये नहीं पता। जीवन में और छोटे-छोटे चीज़ों में भी निर्णय ना ले पाने की क्षमता घट जाती है, आलस बढ़ जाता है क्योंकि शनि का नकारात्मक पक्ष बढ़ जाएगा, अव्यवस्था बढ़ जाएगी, आ, हर चीज़ में जो है आ, लेट लतीफ़ी कि ठीक है कल परसों नरसों तरसों, ऐसा जो है प्रोक्रास्टिनेशन जिसे कहते हैं, इतना इंक्रीज कर जाता है कि व्यक्ति को आ, काम टालने की इतनी आदत होती है कि उनका किसी काम में मन ही नहीं करता। एक बार में तो छोड़ दीजिए, बिल्कुल लास्ट डेडलाइन पे भी शायद नहीं कर पाते, ऐसी परिस्थिति हो जाती है। इसके अलावा अव्यवस्था बहुत होता है, होती है, अनु, अनुशासन बिल्कुल नहीं होता है, आ, और इच्छाएं कई सारी होती हैं, पर हो सकता है इच्छाएं गलत दिशाओं में हो, या फिर अगर है तो उनके प्रति कोई कार्य नहीं होता और लगन लगा के कोई कार्य नहीं होता, परसिस्टेंसी नहीं होती। एक बार अगर एफर्ट करा गलती से भी और कोई असफलता हाथ लगी तो अगली बार कुछ करेंगे ही नहीं, ऐसी कंडीशन। दूसरा, मिसडायरेक्टेड डिजायर्स, कि आपके लिए जो अच्छा है वो आपको अच्छा समझ में नहीं आता, जो बुरा है वही अच्छा लगता है, जो कुछ नहीं रिजल्ट देगा उसी में ही सारे आप जो है अपने एफर्ट देंगे और जहां रिजल्ट मिल सकते हैं वो ख्याल दिमाग में भी नहीं आता। तो मिसडायरेक्टेड डिजायर्स, मिसडायरेक्टेड यानी misdirection in a life towards various areas of life देखने मिल सकता है, जिसकी वजह से क्या होगा, लाजमी है कि आपके जीवन में संघर्ष और बाधाएं, असफलताएं और देरी बढ़ती चली जाती है, अस्थिरता का वातावरण बढ़ता चला जाता है। और ये खास तौर से प्रोफेशन और फाइनेंसिस में ज़्यादा दिखाई पड़ता है, क्योंकि मकर राशि आपके प्रोफेशन को, आपके करियर को, आपके फाइनेंसिस को कंट्रोल करती है। किसी भी तरीके की सडन फ्लक्चुएशंस, इनस्टेबिलिटी या लॉसेस देखने मिल सकते हैं, क्योंकि ketu इन्हीं का ग्रह है। अगर नेगेटिव होगा तो, और खास तौर से अगर दसवें भाव में नेगेटिव बैठ रहा है तो ये बहुत ज़्यादा दिखाई पड़ेगा। Sudden fluctuations, instability, job changes, नौकरी या तो लग नहीं पाती, लगती है तो छूट जाती है, या आप खुद ही छोड़ देंगे, या कोई आय का स्रोत कभी बन ही नहीं पाता, बनता है तो बीच बीच में रुक रुक के पैसा आएगा, ज़रूरत होगी तो पैसा नहीं होगा, ये सब चीज़ें आती हैं। पावर, अथॉरिटी, रेपुटेशन या यानी पद, प्रतिष्ठा, मान सम्मान, प्रभुत्व, अधिकार, ये सब वो प्रदान कर सकता है अगर ऐसे योग बने। परंतु यदि नकारात्मक पक्ष या कोई ऐसे खराब योग बना रहा है जैसे कि अभी हम चर्चा कर रहे हैं, तो यह ketu आकस्मिक रूप से एकदम से उन्हें छीन भी लेगा, क्योंकि ketu एकदम से देता है और एकदम से छीन लेता है, वापस ले लेता है अगर ऐसे योग बन रहे हैं। जैसे एग्जाम्पल है, जैसे रिचर्ड निक्सन, मैं ये नहीं कह रहा कि उनका ketu इसमें था आ, मकर में, परंतु रिचर्ड निक्सन अमेरिकी प्रेसिडेंट, तो उनका क्या रहा, वाटरगेट स्कैंडल में नाम आ गया, एकदम से उनको अपनी रेजिग्नेशन देना पड़ा। तो वह क्या दिखा रहा है कि आपको एकदम से उसने पहुंचा दिया कहाँ, हाईएस्ट पोजीशन दे दी, बट अब आप एकदम से छीन लिया क्योंकि आप फंस गए कहाँ, कोई ऐसे स्कैंडल में, कंट्रोवर्सी में, और आपकी रेपुटेशन भी खराब हो गई। अब आपको, अब क्योंकि ketu क्या था, लिगेसी देता था, तो अब यह निगेटिव लिगेसी क्रिएट हो जाएगी, नकारात्मक विरासत, कि लोग आपको एक अच्छे नाम से नहीं याद करेंगे, ये चीज़ आती है। दूसरा, मकर राशि क्या है, डोमिनेशन, कंट्रोल, पावर। तो अगर ऐसे योग बनते हैं और ketu नकारात्मक व्यवहार कर रहा है तो व्यक्ति के भीतर बहुत ज़्यादा अत्यंत उत्तेजना या उत्कंठा बढ़ा देता है, किसके प्रति? प्रभुत्व, सत्ता, अधिकार प्राप्ति के लिए। डोमिनेशन, कंट्रोल एंड पावर, इसको बहुत बढ़ाता है कि आप जो है कुछ भी हो जाए बस चाहिए, ऐसी चीज़ जो है मन में पैदा होती है। और एक और व्यक्ति अपने पद का, अपने अधिकारों का, अपने गुणों का दुरुपयोग करते हैं, abuse of power and resources, exploitation of others. जैसा मैंने कहा ketu क्या है, उग्र ग्रह है, तो दूसरों का शोषण, और rahu अगर सामने है तो वो शोषण करवाने में बढ़ा देगा प्रवृत्ति को, तो शोषण करने की प्रवृत्ति को बढ़ा देगा। तो exploitative mindset can be seen, oppression towards others can be seen, दूसरों के प्रति बहुत ज़्यादा प्रतिशोध, ईर्ष्या और एक तरीके से परपीड़ा, आनंद का व्यवहार उत्पन्न होना दिखाई पड़ सकता है। विश्वासघात दे सकता है क्योंकि rahu सामने है, और अगर ketu खराब है तो दूसरों को अपना मौका परस्ती जिसे कहें, तो मौका परस्ती निकाल कर अपना बस काम निकल जाए, हम आगे बढ़ जाएं, दूसरा जाए भाड़ में, वाली कंडीशन यहाँ देखने मिल सकती। एरोगेंस बढ़ाता है कि बहुत ज़्यादा घमंड जिसे कहें बढ़ा सकता है, हीन भावना भी दे सकता है और श्रेष्ठ भावना भी दे सकता है, यानी इंफीरियॉरिटी और सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स, घृणा किसी भी वर्ग के लोगों के वर्ग के प्रति, hatred for a class of people, कुछ भी हो सकता है, वो धर्म के बेसिस पे हो या कोई आप ऑफिस में हो या वहाँ कोई डिपार्टमेंट हो या कुछ भी हो, hatred for a class of people, it can be based on race, religion, culture, ethnicity और any other criteria what you think, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, पर उनके प्रति घृणा का भाव ketu पैदा कर सकता है। दूसरा, मकर राशि क्या होती है? लॉ की है, कानून धर्म के पालन की है। तो धर्म का पालन अब कहाँ, अब तो होगा नहीं, नकारात्मक है अगर तो, तो नकारात्मक होंगे तो अब क्या होगा? अधर्म, धर्म की आड़ में अधर्म का पालन किया जाएगा। तो धर्म की आड़ में अधर्म फैलता है और व्यक्ति धर्म में यानी कानून व्यवस्था में ऐसे ऐसे लूप होल निकालता है अपने स्वार्थ सिद्धि के लिए, क्योंकि सामने कौन है? ketu के rahu, वो निकालेगा ये। तो वो हर वह चीज जिससे, हर वह चीज जो कानूनी रूप से भ्रष्टता फैलाई जा सके, बेईमानी से ईमान, ईमानदारी से बेईमानी करी जा सके, वो यहाँ दिखाई पड़ता है। आप अराजकता को बढ़ावा दें, कैसे? धीरे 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 कानून को कानून से ही तोड़ते हुए, ये rahu ketu इसमें दे सकता है। इससे हम कट्टरवादी लोग भी देख सकते हैं, फंडामेंटलिस्ट एंड बिगट्स, किसी भी तरीके के हो सकते हैं वो, चाहे वो धर्म के हों, चाहे वो राजनीति के हों, और चाहे वो किसी अन्य समाज के हिस्से के हों, उससे फर्क नहीं पड़ता है। पर we can see people who are fundamentalist and bigots and hypocrites can be seen. इससे हम खराब कल्ट्स, बैड कल्ट्स, जैसे इसका उदाहरण अगर मुझे याद आ रहा है, चार्ल्स मैनसन का अगर आपने नाम सुना हो, बहुत बड़े पुराने क्रिमिनल थे सेवेंटीज़ के, सिक्सटी सेवेंटीज़ के, तो उसका केतु अपोजिट है राहु केतु, उसके में राहु जो है वो आ, मकर में है और केतु जो है वो कर्क में है। तो मतलब लगभग जो है एक्सिस सेम है कर्क और मकर की, cancer capricorn की, बट राहु केतु रिवर्स है। तो उसमें यही दिखाई पड़ रहा है, बैड कल्ट ट्रेडिशन, अगर आप उनके लाइफ को पढ़ें थोड़ा तो। दूसरा, इससे जैसा मैंने कहा, मकर राशि क्या होती है? गवर्नेंस की है, एडमिनिस्ट्रेशन की है, गवर्नमेंट की है, सरकार की। तो आप अपने पद, सत्ता, अधिकार और जो सरकार है उसका भी, राजनीति है उसका भी गलत प्रयोग करेंगे लोगों को भड़काने के लिए, अपना स्वार्थ निकालने के लिए और अराजकता फैलाने के लिए, क्योंकि केतु क्या है? विध्वंस। इस वजह से देखने मिल सकता है। तो we can see people who are like extreme leftist, इससे हम कैपिटलिस्ट कम देखते हैं क्योंकि शनि और केतु पॉवर्टी के ग्रह हैं, ये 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 गरीबी को दिखाते हैं, ये पैसे को नहीं दिखाते, ये धन संपत्ति के ग्रह नहीं है। तो शनि और केतु जो होते हैं वो कम्युनिज्म के कोई और ज़्यादा बढ़ावा देते हैं अक्सर, जो मैंने देखा है। तो उसमें हम people who are extreme leftist, extreme leftist like Maoist और एक्सेसिव मार्क्सिस्ट, जो कि who are promoting what, who want to earn money and power through anarchy and poverty of masses, दूसरों की गरीबी, शोषण और अराजकता फैलाकर अपना पद, सत्ता, अधिकार को ग्रहण करना और अपनी राजनीति को चलाने वाले लोग इससे देखे जा सकते हैं पूरी तरीके से। इसके अलावा व्यक्ति, अगर ये केतु नकारात्मक है, और ये डिपेंड करेगा इंटेंसिटी पे, कितनी प्रबलता और अन्य योग कैसे हैं, व्यक्ति अपना ही नहीं दूसरों के विध्वंस का, नाश का भी कारक बनता है। You become the cause of destruction of others. किसी भी तरीके से हो सकता है, लिटरल भी हो सकता है या आ, वो एक आ, जिसको कहें इन इनडायरेक्ट सेंस, वैसे भी पॉसिबल है, पर ये देखने मिल सकता है। दूसरा, केतु ऐसी परिस्थिति में जो कुछ भी आपको जीवन में सफलताएं देगा, एक बात तय है कि वो आपके जीवन में रहते हुए ही उसको छीन भी लेगा। तो यदि उसने पद, सत्ता, अधिकार, मान, सम्मान, धन, संपत्ति, यश, समृद्धि, जो कुछ भी दिया है आपको जीवन में, ये बात तय है कि वो छीनेगा आपके जीते जी, और उसमें से अपकीर्ति भी प्रदान करेगा। और ख़ास तौर से वो अपकीर्ति और ये सारा विनाश जो होगा वो व्यक्ति की स्वयं के मूर्खता के कारण होता है। क्योंकि केतु क्या है? इंपल्सिव, इलॉजिकल, इररेशनल डिसीजंस। मकर राशि क्या थी? Decision making. तो आपका कोई भी मूर्खतापूर्ण व्यवहार या खुद के स्टूपिड, एरोगेंट एक्शन या डिसीजन से ही सारी चीज़ें छीन लेते हैं एक बार में, और व्यक्ति अपनी सारी जो भी उसने जीवन में चीज़ें हासिल की होती हैं वो एकदम से ख़त्म हो जाती हैं, और पुरानी जो अब विरासत रह जाती है वो होती है नकारात्मक। You leave a bad name and legacy. तो ये देखने को मिलता है। तो ऑब्वियसली ये काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव रिजल्ट्स थे, पर जैसा मैंने कहा treat it as a source of information. अब लास्ट पॉइंट बच गया करियर। तो अगर राहु केतु इस एक्सिस पर है cancer और capricorn में, तो कंडीशन वाइज यहाँ पे करियर को लेकर के राजनीति है, कानून है यानी law and judiciary both, management है, एडमिनिस्ट्रेशन है, सरकारी कोई भी आ, कार्य है, ड्रग्स फार्मास्यूटिकल यानी चिकित्सा का क्षेत्र है, दवाइयों का क्षेत्र, तो इससे हम डॉक्टर्स हैं, हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स हैं, फिटनेस का क्षेत्र है, न्यूट्रिशन का क्षेत्र है, साइकोलॉजी है, अल्टरनेटिव मेडिसिन है, ड्रग्स फार्मास्यूटिकल्स हैं, ये सब इससे देखे जा सकते हैं। ये केमिकल्स के लिए, ऑयल एंड गैस के लिए, ट्रांसपोर्टेशन के लिए, सप्लाई चेन लॉजिस्टिक्स के लिए, सेल्स ट्रेड के लिए अच्छा माना जाता है। किसी भी तरीके के गुप्त कार्य हैं, सीक्रेटिव और सिक्योरिटी वाले जॉब्स, वो इसे देखे जा सकते हैं। Commerce, audit, accounts, IT, electronics, electrical, telecom, communication, इन क्षेत्रों के लिए अच्छा माना जाता है। स्टॉक मार्केट है, मीडिया है, फूड एंड एग्रीकल्चर है, खाद्य उद्योग और कृषि उद्योग यानी, और aviation, aeronautics, real estate sector है, अवसंरचना है या भूमि है तो रियल एस्टेट और इंफ्रास्ट्रक्चर, संगीत, कला और कलाओं में किसी भी तरीके की कलाएं देख सकते हैं, पर विशेषकर संगीत है और अभिनय है, इसे देखा जा सकता है। इसके अलावा स्पोर्ट्स के लिए, खेल के लिए अच्छा माना जाता है। किसी भी तरीके के गुप्त विज्ञान यानी occult sciences of every kind देखे जा सकते हैं, चाहे वो jyotish हो, तंत्र हो या वास्तुशास्त्र हो, कुछ भी हो, जो ऑकल्ट साइंसेज हैं उससे आते हैं। ये योग के लिए और संन्यास के लिए अच्छी स्थिति मानी जाती है अगर अच्छे आध्यात्मिक योग बनते हैं तो। और और इससे हम जो है जो जीव विज्ञान का क्षेत्र है, बायोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी, बायो इन्फॉर्मेटिक्स, ये सब तरीके के भी फील्ड इससे देख सकते हैं। तो ये करियर फील्ड्स हैं जो इसके लिए इस राशि में अगर राहु केतु हैं, करियर प्रभाव दे रहे हैं तो अच्छे माने जाते हैं। तो हमने आज बहुत विस्तार से चर्चा करी कि राहु केतु अगर कर्क में या मकर में बैठेंगे तो किस प्रकार के रिजल्ट देंगे, अच्छे और बुरे सारे परिणाम, सारे सिनारियों के बारे में आज हमने जाना। मेरे ख्याल से अब आप समझ चुके होंगे किस तरीके के परिणामों की उम्मीद इसमें रखी जा सकती है। पर कुंडली में पूर्ण अध्ययन करें फिर किसी निष्कर्ष पे आएँ। यदि आप मेरे इस चैनल पर नए हैं, नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन पर सब्सक्राइब कीजिए। ज़्यादा जानकारी के लिए आप मेरी वेबसाइट और Facebook page पर जा सकते हैं। अन्यथा हम आपसे अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए आज्ञा दें। नमस्कार और धन्यवाद।